Hello my dear students, Hindi learning channel पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है अमोली हिंदी पाठमाला Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 8। बीच में से दो चैप्टर छूट गए हैं, 6 एंड 7, जो इसी हफ्ते अपलोड करने की कोशिश की जाएगी। ओके स्टूडेंट, बाकी सारे चैप्टर जिस जितने भी इस वीडियो में, जितने भी इस चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप पेपर के लिए वहां से देख सकते हैं, समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो क्वेरी पूछ सकते हैं। चैप्टर 8 है ॠण से मुक्ति। स्टूडेंट्स, इस पाठ के माध्यम से हम ये जानेंगे कि दूसरों का भला करने के उत्तर में जो हमें यश मिलता है या फिर जो हमें रिस्पेक्ट, सम्मान मिलता है, वो अमूल्य होता है, उसका कोई मूल्य नहीं होता है। ठीक है, सबसे पहले अवधारणा मानचित्र के जरिए पूरे पाठ की ब्रीफिंग कर लेते हैं। चैप्टर का नाम है ॠण से मुक्ति। पाठ के लेखक हैं दुर्गाशंकरत्रिवेदी जी। ये हैं हमारे सामने इस पाठ के मुख्य करेक्टर हैं प्रभा शंकर पटनी। जी हाँ, प्रभा शंकर पटनी, जिनके बारे में आप इस पाठ में पढ़ेंगे। ये दीवान, गुजरात के भावनगर राज्य के दीवान थे, राजा थे प्रभाशंकर पटनी, और घमंड से कोसों दूर रहते थे और दूसरों की हमेशा हेल्प करते रहते थे। ठीक है, उसके बाद चौकीदार और धीरेन्द्र शाह की बातचीत, यानी कि इस पाठ में एक चौकीदार है और जो धीरेन्द्र शाह से बातचीत करते हैं और अंदर प्रभाशंकर जी पटनी को बताने जाते हैं कि कोई आगंतुक आया है, आपसे मिलना चाहता है। उसके बाद है भारतीय संस्कृति। हमारी भारतीय संस्कृति हमें यही बताती है कि कोई भी आगंतुक जब हमारे द्वार पे आता है तो घर आए मेहमान को लौटाना हमारी परंपरा के विरुद्ध है। धीरेन्द्र शाह का अनपेक्षित व्यवहार। व्यवहार ये है कि धीरेन्द्र शाह, एक्चुअली पहले आपको ये पता होना चाहिए कि धीरेन्द्र शाह है कौन। तो धीरेन्द्र शाह जो हैं वो प्रभा शंकर पटनी जी का जो गांव था, उन उस गांव में एक विधवा के पुत्र थे और इनकी पढ़ाई लिखाई इनकी वजह से हो पाई थी, प्रभाशंकर पटनी जी की वजह से। प्रभाशंकर पटनी तो भूल चुके हैं, लेकिन धीरेन्द्र शाह नहीं भूले हैं उनका किया हुआ उपकार। तो इसलिए धीरेन्द्र शाह पटनी जो हैं वो एक चेक निकालकर दीवान जी को देना चाहते हैं। तो दीवान जी कहते हैं क्या इससे उनका जो ऋण है उससे आप ऋण से मुक्त हो जाओगे? तो उन्होंने बोला नहीं, आपके व्यवहार का जो ऋण मेरे ऊपर चढ़ा हुआ है मैं उससे तो मुक्ति पा ही नहीं सकता, लेकिन एक छोटी सी भेंट आपको देकर थोड़ा सा अपने आप में रिलैक्स अनुभव कर सकता हूँ। तो उनके इस अनपेक्षित व्यवहार से वो बौखला गए थे। उसके बाद धीरेन्द्र शाह को कार्यभार सौंपना, ऋण से मुक्ति और कार्यभार सौंपना।
दीवान जी ने चेक लौटाते हुए उसमें कुछ राशि और ऐड कर दी और धीरेन्द्र शाह को कार्यभार सौंप दिया कुछ और करने के लिए। क्या करने के लिए पाठ में पढ़ेंगे। पाठ का उद्देश्य, तो इस पाठ का उद्देश्य यही है कि हमें दूसरों का उपकार करना चाहिए, राइट, परोपकारी बनना चाहिए, किसी के किए उपकार को कभी भूलना नहीं चाहिए और ज़रूरतमंदों की हमेशा मदद करनी चाहिए। तो आइए पाठ की स्टार्टिंग करती हूँ। ब्रिटिश शासन के ज़माने में बच्चों भावनगर राज्य था, जिसके दीवान थे प्रभाशंकर पटनी जी, जिनकी कोठी पर धीरेन्द्र शाह नामक एक आगंतुक उनसे मिलने आए हैं। हालांकि दीवान साहब किसी आगंतुक से अपनी कोठी पे नहीं मिलते थे, किंतु घर आए मेहमान को वापस लौटाना हमारी संस्कृति परंपरा के विरुद्ध है, इसलिए उन्होंने उसे बुला लिया। तो ब्रिटिश शासन, पहले पाठ प्रवेश पढ़ दूं। कभी कभी जीवन ऐसे मोड़ ले लेता है कि व्यक्ति कुछ ना कर पाने की स्थिति में आ जाता है, पर यदि ऐसे में कोई मसीहा मिल जाए तो जीवन में गति आ जाती है। कुछ ऐसा ही आगंतुक, यानी कि जो प्रभाशंकर पटनी जी के द्वार पर आए हैं धीरेन्द्र शाह, उनके साथ हुआ था उनके जीवन में। ईमानदारी और कर्मठता साथ हो, यानी कि काम करने की भावना अगर आपके साथ हो तो बस आदमी सफलता की सीढ़ियां चढ़ता ही जाता है। ये कहानी ऐसे ही एक युवक की है जो अनाथ हो गया, पर दीवान जी जैसे परोपकारी का साथ पाकर न्यायाधीश बन जाता है, यानी कि जज बन जाता है, मैजिस्ट्रेट बन जाता है और ज़रूरतमंद बच्चों की मदद के लिए कमर कस लेता है। ब्रिटिश शासन के ज़माने में गुजरात के भावनगर राज्य के दीवान थे प्रभाशंकर जी पटनी। राज्य के सबसे ऊंचे पद पर होते हुए भी घमंड उन्हें छू नहीं पाता था, प्राउड कभी नहीं आता था। वे सेवा के लिए सदैव तत्पर रहते थे, हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहते थे, ज़रूरतमंदों की भी हेल्प करते थे, खुले मन से और हाथों से धन भी लुटाते थे। एक दिन वे कोठी सॉरी एक दिन वे कोठी के लॉन में बैठे कुछ पत्र पत्रिकाएं देख रहे थे। तभी कोठी के चौकीदार से एक सज्जन ने पूछा। चौकीदार बाहर खड़ा था। कोई सज्जन व्यक्ति आया। वो सज्जन व्यक्ति कोई और नहीं था, धीरेन्द्र शाह थे। क्यों भाई, क्या दीवान साहब अभी कोठी में ही हैं? जी हाँ, यही हैं, आपको क्या काम है? चौकीदार ने आगंतुक से पूछा, यानी कि जो भी अतिथि मेहमान आया। मेरा नाम धीरेन्द्र शाह है, आप दीवान साहब को बता दीजिए, मैं उनसे तुरंत मिलना चाहता हूँ। उस युवक ने विनीत भाव से कहा, बड़े नम्र, बड़े शिष्टाचार से बोला। चौकीदार ने दीवान जी के निजी सचिव को जाकर बताया, जो दीवान जी का निजी मंत्री है उसको जाके राजा के मंत्री को बताया। राजा कौन थे भावनगर राज्य के? प्रभाशंकर पटनी। और सचिव ने दीवान जी को सूचित कर दिया। सारी बात सुनकर दीवान जी बोले, इस बंधु का नाम मेरे ध्यान में तो नहीं आ रहा है, पर कोई शरीफ आदमी जब घर के दरवाजे पर आ ही गया तो बुला लाइए। वैसे तो उन्हें कार्यालय में ही मिलना चाहिए था, यानी कि ऑफिस टाइम पर ही मिलना चाहिए उन्हें। सर यदि आप फरमाएं तो मैं उन्हें कार्यालय के लिए कहलवा दूं? तुरंत ही उनके निजी सचिव ने पूछा, मंत्री ने पूछा।
नहीं नहीं, घर आए मेहमान को इस तरह लौटाना हमारी संस्कृति और परंपरा के विरुद्ध है, दीवान जी ने मुस्कुराकर कहा। निजी सचिव ने, जो मंत्री था, उसने चौकीदार से उन्हें बुलाने के लिए कह दिया। वह सज्जन हाथों में फूलों का एक शानदार गुलदस्ता लिए सचिव के साथ, मंत्री के साथ दीवान जी के सामने आ पहुंचे। आते ही उन्होंने पहले दीवान जी के चरण स्पर्श किए, पैर छुए और फिर गुलदस्ता भी दिया उन्हें उपहार स्वरूप। दीवान जी ने उन्हें अपने पास सोफे पर बिठाने, बैठने का इशारा किया। दीवान जी ने उनके लिए चाय नाश्ता मंगवाया। दोनों चाय पीते पीते बातें करने लगे। तभी दीवान जी ने पूछा, शाह साहब, आप किसी खास मकसद से पधारे हैं? मकसद होता है किसी खास उद्देश्य से आए हैं शायद मेरी कुटिया पर। जी हाँ, आया तो एक खास मकसद से ही हूँ। यह कहकर धीरेन्द्र शाह ने अपनी जेब से एक चीज निकालकर कहा, मैं ये एक छोटी सी रकम का चेक आपकी सेवा में अर्पित करने के लिए हाजिर हुआ था। यानी कि मैं आपको ये भेंट करना चाहता हूँ, एक चेक लेकर आए हैं वो छोटी सी रकम का। दीवान जी उस सज्जन के इस अनपेक्षित व्यवहार, अनपेक्षित ऐसी तो उम्मीद भी नहीं थी, ऐसे बिहेवियर से सकते में आ गए। सकते में आ जाना भी एक मुहावरा है कि हैरान हो गए वो, तपाक से बोले, फटाफट बोले, आपकी ये हिम्मत कैसे हुई शाह साहब? उन्हें लगा ये मुझे कहीं कोई वो तो नहीं दे रहे हैं, रिश्वत तो नहीं दे रहे। तो उन्होंने बोला कि एक मिनट, हाँ जी, आपकी ये हिम्मत कैसे हुई शाह साहब? ये रकम आप मुझको किस उपलक्ष्य में दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं आप, क्या साधन है, क्या सोच कर आए हैं आप? क्योंकि वो तो सकते में आ गया, चकित हो गया, वो हैरान हो गया। वह सज्जन धीरे से बोला, मेरी ये हिम्मत आपकी उदार भावना और ज़रूरत के समय भरपूर सहायता की वजह से हुई है। आपने ये जो हिम्मत आज मैं आपके सामने कर रहा हूँ ना, ये चेक देने की, ये हिम्मत भी आपके द्वारा दी गई है। शायद आप मुझे पहचान नहीं सके सर, मैं तो आपका नाम तक भी नहीं जानता हूँ। अभी ठीक से दीवान जी बोले, राजा ऐसे बोले, पर मैं अभी अभी भावनगर में न्यायाधीश बनकर आया हूँ, मजिस्ट्रेट बनकर आया हूँ। आपका मेरे ऊपर काफ़ी अधिक ऋण है, मैं उसे चुकाने के लिए ही हाजिर हुआ हूँ, आगंतुक ने कहा। अब धीरे जो क्या नाम है इनका, आगंतुक जो थे धीरेन्द्र शाह, उन्होंने ऐसा उन्हें बोला कि मेरे ऊपर आपका बड़ा उपकार है। ये सुनकर दीवान जी जरा नरम पड़े और बोले, पर जज साहब, मैंने तो कभी आपको कोई रुपए उधार भी नहीं दिए, ना मेरे यहाँ परंपरागत परंपरागत ट्रेडिशनल रूप से लेन देन का कोई कार्य होता है। मैं आपको स्मरण कराता हूँ, याद दिलाता हूँ। आगंतुक जज बोले। अब वो जज बोले जो आए हैं अतिथि, मैं आपके गांव की एक विधवा का पुत्र था। मेरी गरीबी और पढ़ने की लगन देखकर आपने मुझे पढ़ने के लिए समय समय पर ज़रूरी सहायता दी थी। मैं पढ़कर मजिस्ट्रेट बना। ये सब आपकी आर्थिक मदद से संभव हुआ, यानी कि जो आपने मेरी मुश्किल के समय हेल्प की थी, ये उसी के कारण पॉसिबल हुआ। आपने जब जब भी रकम भेजी थी मैं उसे डायरी में बराबर नोट करता रहा था। मेरी माँ ने कहा था बेटा ये कर्ज ज़रूर चुका देना, जब भी चुकाने लायक बनो। मैं आपकी कृपा और आशीर्वाद से उस ऋण को चुकाने की स्थिति में अब आ पाया हूँ, इसलिए ये चेक स्वीकार करके मुझे ऋण से मुक्ति दीजिए। तो ये ऋण से मुक्ति थी, वो चाहते थे कि आपने मेरी ऊपर जो कृपा करी है प्लीज़ उस कृपा के बदले ये छोटा सा चेक स्वीकार कर लें ताकि मैं ऋण से मुक्त हो जाऊं। दीवान जी पुरानी यादों में खो गए। चलचित्र की भांति एक सिनेमा की तरह उन्हें वो सभी या, बातें याद होती आंखों के आगे खड़ी नजर आने लगी। वे बड़ी खुशी से बोले, पर ये चेक देकर तो आप उस ऋण से मुक्त नहीं हो सकते मेरे भाई। हाँ, आपकी कृपा का ऋण तो रहेगा ही, आगंतुक ने बोला। उसे मैं कहाँ से चुका पाऊंगा, किंतु वह आर्थिक सहायता जरूर चुकाना चाहता था, इसलिए मैं आया। अच्छा, तो इस चेक को वापस अपनी जेब में रख लीजिए। अब एक और चेक और मुझसे ले जाइए। अपने खर्चों में कटौती करके इतनी ही राशि मैंने बचाई है। अब दीवान साहब बता रहे हैं मैंने अपने कुछ निजी खर्चे कम कर दिए थे, उसमें से एक राशि बचाई है। आप अपनी और मेरी इस रकम से गरीब और ज़रूरतमंद विद्यार्थियों की भरपूर सहायता कीजिए। कितना अच्छा काम किया। ऋण मुक्ति का ये तरीका आप तहे दिल से अपना लेंगे, इसमें मुझे ज़रा सी भी शंका नहीं है। दीवान जो थे वो बोले, जी अच्छा, मैं यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। यथाशक्ति में समास है, शक्ति के अनुसार अव्ययी भाव समास है, अगर आपकी टीचर ने पढ़ाए हो तो। मुझे ये ऋण चुकाकर अपना कर्तव्य और माता जी की आज्ञा का पालन करना ही था। मतलब ये ऋण मुझे चुकाना था, अपना फर्ज भी निभाना था और माता की आज्ञा का भी पालन करना था। अब आपका नया आदेश मिला है जो उसे पूरा करना भी मेरी नैतिक जिम्मेवारी है। शाह ने बड़ी गंभीरता से दीवान जी की योजना को स्वीकार करते हुए अपनी बात कही और धीरेन्द्र शाह ने वो चेक वापस अपनी जेब में रख लिया। दीवान जी ने भी उन्हें तुरंत ही एक काफ़ी मोटी रकम का चेक और बना कर दिया। इस प्रकार उन्होंने सच्ची सहायता फंड से ना जाने कितने ज़रूरतमंद विद्यार्थियों की, स्टूडेंट्स की सहायता करके उन्हें उच्च शिक्षा दिलवाई। कितनी प्रेरक कहानी है ये, प्रेरणा देती है, मोटिवेशनल है, परंतु अजीब ऋण मुक्ति थी ये, राइट। तो आर्थिक रूप से जितने भी कमज़ोर विद्यार्थी हैं, प्रतिभावान छात्र हैं, उनकी मदद करना हम सबके लिए उचित कार्य है। तो हम सब चाहते हैं कि उन सब विद्यार्थियों तक ये वीडियो पहुंचे जो बच्चे भी इस पाठ को पढ़ना चाहते हैं। अभी कुछ बच्चे पढ़ रहे होंगे इस वीडियो को, तो आप भी इस विद्या का संचार ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए, क्योंकि विद्या जो है वो बांटने से आती है। ये पाठ आपको तभी समझ में आएगा जब आप बांटेंगे इसे अपने दोस्तों के साथ। तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो ऋण से मुक्ति चैप्टर पढ़कर आप भी बहुत अच्छे से अपने नंबर जो हैं क्लास में ले पाएंगे, क्योंकि पाठ आपने अच्छे से समझ लिया है।
चलिए आगे क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं अभ्यास के। दीवान जी लॉन में बैठे क्या कर रहे थे, सामने लिख दिया है। चौकीदार ने आगंतुक के विषय में किसे सूचना दी, ऊपर लिखकर आपको दे दिया अभ्यास के पास। आगंतुक का नाम क्या था, धीरेन्द्र शाह, पूरा लिख कर दिया। दीवान जी ने आगंतुक को क्यों नहीं लौटाया, क्योंकि घर आए मेहमान को नहीं लौटाते भारतीय संस्कृति में। आगंतुक दीवान जी से क्यों मिलना चाहते थे, ये लिख कर दे दिया आपको। दीवान जी आगंतुक के अनपेक्षित व्यवहार से क्यों बौखला गए थे, मैंने आपको बता दिया था ना स्टोरी में, बस वही लिखना है आपको। अगले तीनों क्वेश्चन के आंसर बेटा जी आपको अगले पेज पर मिल जाएंगे, क्योंकि स्पेस नहीं थी, स्पेस ना होने की वजह से मैंने आगे प्रोवाइड कर दिए तीनों क्वेश्चन के आंसर। पहला क्वेश्चन है, धीरेन्द्र शाह दीवान जी किस ऋण से मुक्त होना चाहते थे? तो सबसे पहले सेकंड क्वेश्चन देख लो, किसने किससे कहा। जी हाँ यही है, आपको क्या काम है, चौकीदार ने कहा था ना धीरेन्द्र शाह से, मेरी ये हिम्मत आपकी उदार भावना जरूरत के समय भरपूर सहायता की वजह से हुई है, धीरेन्द्र शाह ने दीवान से कहा। ऋण मुक्ति का ये तरीका आप तहे दिल से अपना लेंगे, दीवान ने धीरेन्द्र शाह से कहा। थर्ड क्वेश्चन, अब आपके सामने वो तीन क्वेश्चन है बेटा जिनके आंसर मैं लिख नहीं पाई थी। धीरेन्द्र शाह दीवान जी के किस ऋण से मुक्त होना चाहते थे? दीवान जी ने चेक लौटाते हुए धीरेन्द्र शाह को क्या कार्यभार सौंपा? ठीक है, ये कलम से राइटिंग स्किल के क्वेश्चन है। और लास्ट क्वेश्चन है, प्रभाशंकर पटनी जी के स्वभाव की दो विशेषताएं आपको बतानी थी, जो घमंड से कोसों दूर रहते थे और जरूरतमंदों की सहायता करते थे। उसके बाद आ जाइए, घटनाओं को क्रम में लगाना है आपको, यानी कि जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें मैंने नंबरिंग डाल के आपको दे दी है। ठीक है, पूरा पूरा नहीं पढ़ूंगी क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, तो सामने नंबरिंग डाली हुई है जिससे आपको पता चले पहली घटना कौन सी हुई, दूसरी कौन सी हुई, तीसरी कौन सी हुई। उसके बाद आ जाइए बात भाषा की में, पहला क्वेश्चन है नुक्ता। अगर आपको नुक्ता के बारे में जानना है तो वर्ण विचार की वीडियो में मैंने डिटेल में समझा रखा है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन खोल के जरूर देखा कीजिए। उसके बाद मूल शब्द और प्रत्यय अलग करने हैं सेकंड क्वेश्चन में, तो महानता शब्द है, महान प्लस ता, नैतिक नीति प्लस एक, आपको पता होना चाहिए प्रत्यय कौन सा है इसमें। अगर प्रत्यय की भी वीडियो देखनी है तो उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। उपसर्ग प्रत्यय समझ लीजिएगा, क्योंकि बच्चे तो अपने मन से ही शब्द बना देते हैं, ऐसे शब्द नहीं बनते, मूल शब्द का एक मीनिंग होना चाहिए और जो उपसर्ग है, जो उपसर्ग है वो भी वही होने चाहिए जो विद्वानों ने सेट किए हैं, अपनी मर्जी से उपसर्ग नहीं निकाल लेने हमने, ठीक है। तो उपसर्ग जो होते हैं वो हिंदी के अलग है, संस्कृत के अलग है, उर्दू फारसी के अलग है। देखने हो तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, डिस्क्रिप्शन ओपन करके देख लीजिए। थर्ड क्वेश्चन में संधि विच्छेद है। अगर संधि की वीडियो समझनी है, क्योंकि बच्चों को अक्सर पता नहीं होता स्वर संधि की पहचान कैसी है, तो व्यंजन की कैसी है, विसर्ग की कैसी है, तो मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में बच्चों को उदाहरणों के साथ समझा रखा है। संधि का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और सामने आंसर सोल्व करके आपको दे दिए हैं। बहुवचन में बदलना है तो वचन की वीडियो भी है, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, कितनी वीडियो आप बोलोगे कि मैडम आप लिंक देते जा रहे हो, देख लो, विद्यार्थी विद्यार्थीगण, गुलदस्ता का गुलदस्ते, दरवाजा का दरवाजे, और उसी प्रकार तीनों शब्दों के इधर लिखती है। संज्ञा शब्द को चुनकर चुनकर लिखना है तो संज्ञा की वीडियो भी डली हुई है बेटा जी। अब आप हंसोगे कि मैम आपने तो सारी वीडियो डाल रखी है, तो मैंने अपने बच्चों को एक एक ग्रामर का टॉपिक बहुत इजी से समझा रखा है। बच्चों को नहीं पता चलता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन कौन सा होता है, कॉमन नाउन कौन सा होता है, प्रॉपर नाउन कौन सा होता है। इंग्लिश हिंदी दोनों तरह समझाते हुए मैंने अपनी वीडियो में संज्ञा के तीनों भेद समझाए हैं और इसके अलावा दो भेद एक्स्ट्रा समझाए हैं, मटीरियल नाउन जिसे आप द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं और समूहवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन। ओके, समझ लीजिएगा अगर समझना हो, वैसे आप इंटेलिजेंट बहुत है मुझे पता है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन भी हो गया, उसके बाद वर्कशीट आ जाते हैं। वर्कशीट में पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया बच्चा, प्रभाशंकर पटनी किस जमाने के और कहाँ के दीवान थे? तो आपको पता ही है वो ब्रिटिश शासन के जमाने के गुजरात के भावनगर राज्य के दीवान थे। पहली लाइन है आपके लेसन की। धीरेन्द्र शाह ने दीवान जी को क्या अर्पित करना चाहा? पता ही है आपको क्या अर्पित करना चाहा था। आगंतुक ने चौकीदार को अपना परिचय किस प्रकार दिया दिया था, जो अतिथि आया था कि उसका नाम धीरेन्द्र शाह है और जरूरी काम के सिलसिले में मिलना चाहते हैं। धीरेन्द्र शाह की बात सुनकर दीवान जी पर क्या रिएक्शन हुआ था? तो वो पुरानी यादों में खो गए थे। उसके बाद है आपका क्वेश्चन, धीरेन्द्र शाह ने किस नैतिक दायित्व की बात कही थी? तो उन्होंने कहा था कि अपना कर्तव्य निभाना था मुझे और अपनी माता की आज्ञा का पालन भी करना था, इसीलिए मैं आया हूँ। रिक्त स्थानों की पूर्ति आप कर लेंगे। वे कोठी के लॉन में बैठे कुछ पत्र पत्रिकाएं देख रहे थे। निजी सचिव, निजी सचिव ने, ठीक है, उसी प्रकार बाकी तीनों एग्जाम्पल आपको खुद सॉल्व करने हैं। सर्वोपरि यानी कि वर्तनी शुद्ध करके लिखनी है, स्पेलिंग का सही शब्द किस प्रकार से लिखना है वो आपको करना है। क्वेश्चन नंबर फोर में संज्ञा शब्द छांटने हैं, जैसे अपने समाज के वे प्रतिष्ठित व्यक्ति माने जाते हैं। अब आप ही बताइए, अपने समाज के वे प्रतिष्ठित व्यक्ति माने जाते हैं, तो प्रतिष्ठित जो हो गया वो आपकी संज्ञा हो गई, तो संज्ञा अंडरलाइन कर देंगे आप। मेरा नाम धीरेन्द्र शाह है, अब धीरेन्द्र शाह जो हो गया उसको आप अंडरलाइन कर देंगे, राइट, तो धीरेन्द्र शाह को आप अंडरलाइन कर दीजिएगा। उसके बाद दीवान जी ने मुस्कुराकर कहा, तो मुस्कुराकर कर दीजिएगा या दीवान कर दीजिएगा, दीवान एक जातिवाचक संज्ञा होगी, मुस्कुराकर एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा। मैं न्यायाधीश बनकर आया हूं, अब न्यायाधीश हो सकता है जातिवाचक संज्ञा, ठीक है, तो आप न्यायाधीश को भी अंडरलाइन कर सकते हैं, दीवान जी को अंडरलाइन कर सकते हैं। चलिए उसके बाद कार्यपत्रिका दो है आपके सामने, जिसमें क्वेश्चन दिया गया चौकीदार ने किसको आगंतुक के विषय में बताया था? निजी सचिव को, दीवान साहब। दीवान जी ने आगंतुक के लिए क्या मंगवाया था? चाय नाश्ता और क्या। दीवान जी ने धीरेन्द्र शाह को कैसे पहचाना? इंट्रो से उनकी, ठीक है। उसके बाद पुरानी बातों की याद दिलाई थी ना, धीरेन्द्र शाह ने किस नैतिक दायित्व, तो वही क्वेश्चन आपके सामने है। दीवान जी की योजना पर धीरेन्द्र शाह की प्रतिक्रिया क्या थी?
उसके बाद है पर्यायवाची शब्द हैं, विनीत का विनम्र होता है, उसके बाद विरुद्ध का खिलाफ और उसी प्रकार बाकी शब्दों के। दिए गए शब्दों के वचन बदलने हैं तो वो भी आपको लिखकर सामने दे दिए हैं अगले पेज पर। दिए गए शब्दों के विलोम लिखने हैं तो विलोम शब्द अब आप देख लीजिए, जैसे शब्द है प्रतिष्ठित तो उसका अप्रतिष्ठित, निजी का गैर हो जाएगा, ठीक है। अगले पेज पर कार्यपत्रिका वन और कार्यपत्रिका टू दोनों के आंसर सॉल्व करके आपको मिल गए हैं, डोंट वरी, आप ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए। फिर भी कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट बॉक्स में लिख दो। बच्चों आपको सिक्स और सेवन भी जल्दी मिल जाएगा, थोड़े दिनों का वेट कीजिए, ठीक है। Okay student, good bye everyone.